The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon and you never have to go anywhere else ever again.
So so, नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है Dr.EDUCATION में, जिसमें हम आपको एजुकेट करते हैं। I am doctor Paramjeet, physician consultant cardiology in Yashoda super speciality hospital, Nehru Nagar, Ghaziabad, Delhi NCR. So आज हम बातचीत करेंगे tonsillitis की। tonsils और tonsils में इन्फ्लामेशन क्यों होता है, कैसे होता है, काहे को होता है, इस चीज की आज पूरी बातचीत है। और tonsil एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो बच्चों को, बूढ़ों को, नौ नौजवानों को तंग करता है और बूढ़े सॉरी बच्चे खासकर माँ बाप ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि भाई हमारे बच्चे को tonsils हैं, हम क्या करें, हम क्या करें, हम क्या करें। सो, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, समझदार समझना बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों को। सो tonsil tonsillitis होता क्या है आखिर? Tonsillitis बेसिकली tonsils आपका इन्फ्लामेशन है। और tonsil क्या है? tonsil ओवल शेप के दो आ, आपके गले के पीछे टिश्यूज होते हैं। टिश्यू मतलब एक गोले होते हैं, ओवल शेप के गोले, sphere shape, oval sphere shape होते हैं, एक इधर साइड एक इधर साइड गले के पीछे। ये जब आप आ करते हो तो आ करते हुए जब वो एक छोटा वो एम दिखता है, उसके बाहर ऐसे गोले आए दिखते हैं और tonsil किसी किसी के बड़े बड़े गोले दिखते हैं, तो दो हजार tonsils नॉर्मली वो छोटे होते हैं, लेकिन हर एक इन्फ्लामेशन में कोई भी अगर वहां infection हो जाए, इन्फ्लामेशन हो जाए, आपको gala kharaab हो जाए, तो tonsils बड़े हो जाते हैं। तो वो tonsil जो बड़े हो जाते हैं, that is a sign of infection यानी इन्फ्लामेशन। <clears throat> सो sore throat है, gala kharaab है, उसमें भी आपके tonsils बड़े हो जाएंगे। किसी किसी के टेम्पररी होते हैं, बार बार होते होते वो बड़े हो जाते हैं। So sign and symptom of tonsillitis is swollen tonsils, sore throat, और कभी कभार अगर ज्यादा बड़े हो जाए तो निगलने में, खाना निगलने में प्रॉब्लम, डिफिकल्टी इन स्वॉलोइंग। कभी कभी यहां पर गले के नीचे, यहां जो लिम्फ नोड होते हैं गले में, वो लिम्फ नोड अलग है, tonsil अलग है, तो लिम्फ नोड की भी स्वेलिंग हो सकती है इन्फ्लेमेशन के साथ। So that will cause swelling in the nodes, right? So tonsils में ये तीन चीजें हो सकती है। Then most cases of tonsillitis are because of a simple common viral infection, जैसे कि कॉमन कोल्ड या फ्लू। फ्लू वायरसेस भी tonsillitis कर सकते हैं, सिंपल वायरसेस। लेकिन tonsils का infection बैक्टीरिया से भी हो सकता है। बैक्टीरियल tonsillitis अपने आप में एक थोड़ी सी उसमें डिफिकल्टी आ सकती है, कॉम्प्लिकेशन के चांसेस बढ़ सकते हैं। कॉम्प्लिकेशन हम बात करेंगे। नाउ <clears throat> tonsillitis, because हम अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट uh, उसके कॉज पे डिपेंड करेगा कि भाई ये वायरल है कि बैक्टीरियल, इट इज इंपॉर्टेंट कि हम एक्यूरेटली डायग्नोस करें कि कारण क्या है। अब कई लोग कहते हैं, कई डॉक्टर चले गए, डॉक्टर ने कहा भाई ऑपरेशन कर दो, तो tonsil का ऑपरेशन <clears throat> एक कॉमन ऑपरेशन है, कॉमन प्रोसीजर है, जो बेसिकली टॉन्सिल्स निकाल दिए जाते हैं। Surgery is done to remove the tonsils, which is basically tonsillitis का भी ट्रीटमेंट है, क्रोनिक tonsillitis का ट्रीटमेंट है, लेकिन ये करा जाता है ओनली, ओनली अगर बैक्टीरियल tonsillitis, बैक्टीरिया <clears throat> की वजह से tonsillitis हो रहा है, वो भी बार बार फ्रीक्वेंटली, वैसे नहीं करा जाता। और अगर वो इन्फेक्शन नॉर्मल दवाइयों से नहीं ठीक हो रहा और सीरियस कॉम्प्लिकेशंस आने लगे हैं, तो फिर टॉन्सिल्स निकालने पड़ जाते हैं। अब <clears throat> पहले देखते हैं कि नॉर्मल सिम्टम्स क्या होते हैं, फिर कॉम्प्लिकेशंस। नॉर्मल सिम्टम्स हमने बात करी कि tonsillitis ज्यादातर बच्चों में होता है, ज्यादातर प्री स्कूल एज में या मिड टीन एज ग्रुप में होता है, और कॉमनली उसमें टॉन्सिल्स जो है गले के पीछे के हिस्से वो सोजे और लाल, बड़े बड़े और सूजन हो जाएंगी लाल रंग के। और <clears throat> कई बार टॉन्सिल्स के ऊपर पैचेस आ सकते हैं, व्हाइट रंग के, येलो रंग के, वो पस है, पस पैचेस हो सकते हैं, वो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस का साइन हो सकता है। sore throat हो सकता है, gala kharaab होगा, डिफिकल्टी इन स्वॉलोइंग होगी और बुखार भी हो सकता है। और हमने बताया था एनलार्ज लिम्फ नोड हो सकते हैं। इस सब के अलावा आवाज में बदलाव आ सकता है, कभी-कभी स्क्रैची आवाज, मफल्ड आवाज या थ्रोट थोड़ा वॉइस गड़बड़ आ सकती है। ब्रेथ प्रॉब्लम आ सकती है, बदबू आ सकती है आपकी सांस में। कई बार पेट में भी दर्द हो सकता है, छोटे बच्चों को, यंग बच्चों को पेट में दर्द हो सकता है, गले में स्टिफनेस आ सकती है, नेक स्टिफनेस आ सकती है और हेडेक भी हो सकता है। और कई बार बहुत ही छोटे बच्चे, यंग बच्चे जो अपना कैसा क्या फील हो रहा है वो नहीं बता पाते, उनके केस में फिर <clears throat> tonsillitis के जो साइन होते हैं वो ये होते हैं कि वो खाना खाना बंद कर रहे हैं, खाना नहीं खा रहे, खाना नहीं खा रहे, रिफ्यूजल टू ईट, या फजीनेस हो रहे हैं, अननेसेसरी अनयूजुअल फजी है, या फिर ड्रूलिंग हो रही है, राइट, खाना खाने निगलने के निगल नहीं पा रहे हैं तो बस सलाइवा जो मुंह में आता है वो ड्रूल हो रहा है, बाहर से बार बार निकल रहा है। तो ये साइंस होते हैं उनके केस में जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं जो बोल नहीं पाते कि मुझे क्या दिक्कत है। सो डॉक्टर को आपने दिखाना है, अगर आपको sore throat है वो ठीक नहीं हो रहा है एक दो दिन में, कभी-कभी gala kharaab है दो दिन में ठीक हो जाए, जिसका नहीं हो रहा दिक्कत बढ़ती जा रही है, go and show to the doctor, ENT specialist. Pain हो रहा है, निगलने में प्रॉब्लम हो रही है, वीकनेस हो रही है, फजी, फजीनेस हो रही है, दिखाओ। अगर डेंजरस साइन क्या होते हैं? डेंजरस साइन एक ड्रूलिंग है, डिफिकल्टी इन स्वॉलोइंग ज्यादा हो गई कि कुछ भी नहीं खा पा रहे, और ब्रीदिंग प्रॉब्लम, अगर ऐसा कुछ है तो urgency. Causes, number one cause is viruses, bacteria can also cause it, और मोस्ट कॉमन बैक्टीरिया, Most common bacteria is Streptococcus pyogenes, that is group A streptococcus. Streptococcus pyogenes bacterium causes sore throat और tonsillitis. गले का खराब करना भी यही करता है, tonsillitis भी यही करता है। So why do tonsils get infected? इतना क्या दिक्कत है tonsils में? सी, <clears throat> tonsils आर आपकी खुद की इम्यून सिस्टम के फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है अगेंस्ट बैक्टीरिया एंड वायरस जो आपके मुंह में एंटर करते हैं। जब बैक्टीरिया वायरस मुंह में एंटर करते हैं, आपके tonsils का फंक्शन है कि वो, अ, infection और इन्फ्लामेशन को कम करे, कंट्रोल करे, राइट, क्योंकि वहां वो इम्यून सिस्टम का पार्ट है। सो जब आपके अंदर, अ, मुंह के अंदर इन्फ्लामेशन या बैक्टीरिया वायरस घुसता है तो वहां पर रीइंफोर्समेंट आ जाता है और ज्यादा tonsils में जो लिम्फोसाइट्स हैं वो बड़े होने लगते हैं, ज्यादा पैदा होने लगते हैं, तो tonsils का साइज बड़ा होने लगता है। लेकिन कुछ और ज्यादातर ऐसे केसेस में एक दो दिन में वो मार दिए थे, वो infection को, वायरस को खत्म कर देते हैं, दो दिन चार दिन, दैट इज नॉर्मल। कुछ केसेस में फिर ये tonsils पे ही infection हो जाता है उसके अंदर, so that is also one risky thing. अब यंग एज में इसका रिस्क फैक्टर ज्यादा होता है, जिनके एज, अ, <clears throat> अ, मान लीजिए ज्यादातर केसेस ज्यादातर पांच से पंद्रह की उम्र के बीच में होते हैं। दो साल से कम चांसेस कम है कि आपको tonsillitis होगा। जर्म्स का एक्सपोजर अगर आपका ज्यादा होता है तो आपको ज्यादा हो सकते हैं स्कूल गोइंग चिल्ड्रन में। और कॉम्प्लिकेशन, डिफिकल्टी हो सकती है आपको ब्रीदिंग में। अगर सांस फूल रही है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम आ रहा है, अगर आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम आ रहा है तो, तो वो प्रॉब्लम है। अगर ब्रीदिंग में ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हो रहा है या फिर मान लीजिए, अ, गला फूल रहा है, गला ही, गला ही बड़ा बड़ा हो रहा है, that is tonsillar cellulitis, that is also a complication. और पेरीटॉन्सिलर एब्सेस ऐसा भी हो सकता है कि tonsils में, अ, जो पस है वो एक गांठ बना ले, पेरीटॉन्सिलर एब्सेस भी उसका एक साइड इफेक्ट है। और ज्यादातर बैक्टीरियल infection sore throat का जो है उसके लंबे समय के कॉम्प्लिकेशन भी हो सकते हैं, लंबे समय के कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, अ, रूमेटिक फीवर और पोस्ट स्ट्रेप्टोकोकल ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस, यानी किडनी और हार्ट भी लॉन्ग टर्म में खराब हो सकते हैं। वो tonsillitis के कुछ लोगों में होता है, कॉन्फ्लिक्ट कुछ, कुछ लोगों में होता है, ज्यादा में नहीं होता। सो कैसे प्रिवेंट करोगे आप? प्रिवेंट करने के लिए पहला इंपॉर्टेंट चीज, wash your hands thoroughly, frequently, specially using अपना, अगर टॉयलेट यूज कर रहे हो, खाना खा रहे हो उससे पहले अच्छे से धोना है हाथ। फूड शेयरिंग अवॉइड करें, ड्रिंकिंग ग्लासेस शेयर ना करें, बॉटल वाटर, अ, शेयर ना करें और यूटिलिटी चम्मच वम्मच एक दूसरे को शेयर ना करें, राइट। बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है ये। और टूथब्रश अपना जो है वो, अगर tonsillitis आपको डायग्नोस हो गया है तो टूथब्रश बदल दें, ज्यादा लोगों के नहीं पता होता, you have to change your toothbrush after diagnosis of tonsillitis या sore throat, right, change your toothbrush.
अगर tonsillitis होता है किसी को, बैक्टीरियल हो या वायरस हो, तो बच्चे को जब बीमारी है एक दो दिन के लिए घर में रखें, छुट्टी करवाएं। डॉक्टर बताएगा अगर कब जब हॉस्पिटल जा सकते, जब आप स्कूल जा, वापस जा सकते हैं। बच्चे को बताना है कि खांसी आ रही है, छींक आ रही है तो टिश्यू यूज करना है। And teach your child to wash his और हर हैंड्स वाइल जब भी आप वो स्नीज करते हैं उसके बाद। It's very important to manage these conditions with this kind of a thing. Then let's talk about the diagnosis. Diagnosis बहुत ईजी है। आप जब, हम जब डायग्नोस करते हैं तो गले का एक, गले को जब एग्जामिन करते हैं उसी से पता चल जाता है कि आपको tonsillitis है कि नहीं है। कभी-कभी ग्रिटी फीलिंग होती है बच्चे नेक पाल्पेशंस में, नेक स्वोलन पाल्पेशंस में। स्टेथोस्कोप से हम ब्रीदिंग सुन सकते हैं और एनलार्ज स्प्लीन को चेक कर सकते हैं अगर स्प्लीन एनलार्ज तो नहीं है। नोज, थ्रोट सब चेक किया जाता है इसमें। और कभी-कभी गले से एक स्वाब भी लिया जा सकता है छोटा सा, कि भाई बैक्टीरिया है कौन सा, वायरस है कौन सा, उसका चेकअप के लिए थ्रोट स्वैब किया जा सकता है, जिसका रिजल्ट 48 आवर्स के बाद आता है, जल्दी नहीं आता। ब्लड टेस्ट किए जा सकते हैं, सीबीसी, ईएसआर, बाकी सिंपल चीजें। और अल्टीमेटली आते हैं बात ट्रीटमेंट पे। So what is the treatment of tonsillitis?